नमस्कार दोस्तों, मैं aryan शर्मा और आप लोग देख रहे हैं Aryan online classes. तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कक्षा दसवीं के प्रश्नावली 10.1, मतलब एक्सरसाइज जो है वृत्त वाला एक्सरसाइज है 10.1। और इससे पहले जितने भी अध्याय सभी अध्याय का कंप्लीट वीडियो बन चुका। अगर आप लोग वो सारे वीडियो नहीं देखे हैं तो इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लोग को लिंक मिलेगा, जहां से आप लोग जाके देख सकते हैं। तो भाई साहब, प्रश्नावली 10.1 जो है बहुत ही मजेदार सवाल है। हाँ, लेकिन अगर आप लोग प्रश्नावली 10.1 करने आए हैं, इससे पहले इसका बेसिक कॉन्सेप्ट को नहीं जानते हैं तो हवा में चला जाएगा, ठीक है। तो हवा में नहीं जाने देंगे हम आपको। एक से दो मिनट का जो है हम इनका मेन फैक्ट्स जो है वृत्त का हम बता देते हैं। और उसके बाद देखिएगा ये सर जो भी है वृत्त का अध्याय जो है 10.1 बिल्कुल आसान तरीका वे में खींच दीजिएगा, दिक्कत ही नहीं होगा, मतलब फटाफट बनने लगेगा, पाँच से छः मिनट में अध्याय खत्म हो जाएगा, ठीक है। तो सबसे पहले अपन लोग बेसिक कॉन्सेप्ट को समझ लेते हैं। अब देखिए ये गोला टाइप का जो देख रहे हैं इसको कहते हैं वृत्त। क्या कहते हैं इसको? कहते हैं वृत्त। और इस गोले जो गोला जो बना हुआ है, ये जो चारों तरफ से गोला बना हुआ है, ये जो गोला बना हुआ चारों तरफ से, इस लाइन को कहते हैं परिधि। क्या कहते हैं? परिधि। कुछ चीज नॉलेज होना जरूरी है, ठीक है। अब देख लो भाई, यदि इसके बीच में कोई पॉइंट दे दें, यहाँ पे एक पॉइंट दे दिए हम, तो इसको कहते हैं वृत्त का केंद्र। क्या कहेंगे? वृत्त का केंद्र। समझते चलिएगा, ठीक है। और हाँ, इसी लाइन से इस लाइन को टच कर दिए, मतलब इस लाइन से इस सेंटर को टच कर दिए, तो केंद्र से टच कर दिए, इसका नाम हो जाता है क्या? त्रिज्या। क्या हो जाता है? त्रिज्या, ठीक है। आगे ये चीज काम देने वाला है, इसलिए बिल्कुल समझते चलिएगा। इसको कहते हैं त्रिज्या। अगर यहां से लेके एक लाइन से यहां से एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक मिला रहे हैं और सेंटर से भी यहां से यहां तक ये रेखा मिल गया, इस रेखा को कहते हैं व्यास। और व्यास, इसको व्यास कहते हैं और इसको डी से सूचित करते हैं और इसको त्रिज्या को आर से सूचित करते हैं, ठीक है। ये चीज़ क्लियर हो गया, समझ में आ गया। हाँ, अब कहेंगे सर इसमें त्रिज्या कितने खींची जा सकते हैं? जितना मन मर्जी है उतना आप त्रिज्या इसमें खींचिए, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन यदि इसमें यहाँ ए दे दीजिए और बी दे दीजिए तो पूछेंगे ए बी क्या है, तो आप कहेंगे क्या ए बी एक व्यास है इस वृत्त का। अगर हम यहाँ पे ओ दे दिए, ओ बी पूछे, ओ बी कौन सी रेखा है, तो कहेंगे सर ओ बी जो है त्रिज्या है और ए बी जो है क्या है, व्यास है। ये चीज़ क्लियर होनी चाहिए बच्चे में, ठीक है। अब ये चीज़ समझ के आइए आगे हम आपको और सारी चीज़ की जानकारी देते हुए चलते हैं। फिर एक यहाँ पे हम वृत्त जो है ड्रॉ कर लेते हैं। वृत्त ड्रॉ कर लिए। अब हम आपको समझाते हैं स्पर्श रेखा जो है, स्पर्श रेखा अभी प्रश्न पूछे जाएंगे, उसमें आप लोग फटाफट जवाब देने दीजिएगा, ठीक है। स्पर्श रेखा किसको कहेंगे? देखिए स्पर्श रेखा जो होता है, अब देखिए इस वृत्त को थोड़ा सा टच कर रहा है, ये इस वृत्त को थोड़ा सा टच कर रहा है, छूते हुए जा रहा है, ठीक है। इसको ही हम लोग कहते हैं स्पर्श, मतलब टच करते हुए जा रहा है, इसको ही हम लोग बोलते हैं स्पर्श रेखा, ठीक है। और इसमें एक और चीज हम आपको क्लियर कर देंगे। तो चलिए, थोड़ी लाइन सीधी नहीं है, इग्नोर करना है उस लाइन को, सीधी नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, इग्नोर कर देना है। आप लोग स्केल से करेंगे तो बेटर होगा। चलिए एक और लाइन खींच देते हैं, मेन फैक्ट्स हम, मेरा काम है बताना, ठीक है। अब देखो, अब यहाँ पे इसका नाम दे दो कुछ भी, ए बी सी, यहाँ पे भी, ठीक है। ये स्पर्श रेखा, दो स्पर्श रेखा खींच दिए हम, और यहाँ पे स्पर्श रेखा दो खींचे तो यहाँ पे ए बी बराबर जो है क्या हो जाएगा, ए सी। स्पर्श रेखा जो होता है वृत्त का बराबर होता है, ठीक है। ए बी बराबर क्या हो जाएगा, ए सी। ए बी जितना होगा उतना ही ए सी होगा। ये भी एक फैक्ट था। और आइए एक और चीज हम आपको समझाते हैं जिसको बोलते हैं छेदक, उसका भी बहुत मायने है वृत्त में। ये देखिए, ये एक ड्रॉ किए वृत्त को, और यहाँ पे आपको हम बताते हैं स्पर्श बिंदु, आप बताते हैं, ठीक है। स्पर्श बिंदु, स्पर्श रेखा समझ गए, अब बिंदु, ठीक है। स्पर्श बिंदु देखिए, यदि हम इस वृत्त में स्पर्श बिंदु, चलिए इस तरह से, यदि इस वृत्त में यहाँ पे स्पर्श रेखा पे एक बिंदु दे दें, इसका नाम ए, इसका बी या सी जो भी करना है कर सकते हैं, ठीक है। ये क्या हो गया आपका स्पर्श बिंदु हो गया, ठीक है। और स्पर्श बिंदु, और ये क्या है, मैंने आपको पहले बताया, ये है सेंटर, मतलब स्पर्श, स्पर्श रेखा हो गया ये, और स्पर्श पे ये बिंदु दे दे तो स्पर्श बिंदु कहलाने लगा। और स्पर्श बिंदु से यदि हम लोग यहाँ से यहाँ सेंटर तक मिला देते हैं तो ये क्या हो जाता है, त्रिज्या। और याद रखेंगे स्पर्श बिंदु से वृत्त तक, वृत्त के केंद्र तक, ये वृत्त का क्या है, केंद्र तक जाने वाली रेखा जो होते हैं नब्बे डिग्री का कोण बनाता है। ये भी फैक्ट्स था वृत्त का ही, ये चीज समझ गए। आइए और ये अंतिम हम आपको समझा देते हैं इस अध्याय के अनुसार छेदक रेखा, छेदक रेखा, और सारा सवाल आराम से बन जाएगा। छेदक रेखा समझते हैं तो एक वृत्त ले लेते हैं, यहाँ पे वृत्त ले लिए। अब छेदक रेखा किसको कहेंगे, सिंपल सी बात है, यहाँ से यहाँ इसको ड्रॉ कर दिए, ठीक है। अब यहाँ पे एक यहाँ पे इसको काटा, एक कट पॉइंट यहाँ पे है, एक कट पॉइंट यहाँ पे, मतलब इस पार से उस पार निकाल दिया, इसी को हम लोग कहते हैं छेदक रेखा, ठीक है। दो बिंदु पे मिले उसे छेदक रेखा कहते हैं।
ठीक है। अब ऐसा नहीं कि यहीं पे होगा, यहीं पे भी हो सकता है, यहाँ पे भी हो सकता है, यहीं पे, यहाँ पे भी हो सकता है, कहीं भी हो सकता है, छेदक रेखा हो गया। तो ये चीज़ क्लियर हो गया आपको, जो जो इस अध्याय में काम आने वाला था वैसिक चीज़ वो हम क्लियर कर दिए। अब देखिए आते हैं हम लोग प्रश्न पे, तो प्रश्न बिल्कुल आसान तरीका से बनते हुए आगे की ओर चलेगा, ठीक है। तो आइए देख लेते हैं। यहाँ पे पहला सवाल है कि एक वृत्त पर कितनी स्पर्श रेखाएं खींच सकते हैं। तो अब देखिए वृत्त बना लीजिए, सबसे पहले यहाँ पे हम आपको वृत्त बना देते हैं और वृत्त पे कहेंगे कितना स्पर्श रेखा खींचेंगे, तो कहेंगे सर इधर से स्पर्श रेखा, यदि दोनों तरफ नहीं कटना चाहिए, ठीक है, इधर से भी और इधर से भी और इधर से भी, सर इधर से भी और इधर से भी, मतलब स्पर्श ये, ये कट, ये गलत हो गया, इसको कहेंगे छेदक कहेंगे, ठीक है, टच करवाना, ठीक, इधर से भी सर, फिर इधर से भी, मतलब इसका जो आंसर हो जाएगा अनगिनत हो जाएगा, अनगिनत रेखा हम लोग खींच सकते हैं, ठीक है, अनगिनत। चलिए ये चीज़ हम मिटा लेते हैं, आप लोग समझ गए। अब आइए दूसरे प्रश्नों की ओर। दूसरा प्रश्न कह रहा है यहाँ पे रिक्त स्थानों को पूर्ति कीजिए। पहला है किसी वृत्त की स्पर्श रेखा उसे कहते हैं, किसी वृत्त की स्पर्श रेखा उसे बिंदुओं को क्या कहते हैं, उस बिंदुओं को क्या कहते हैं, यही है ना। दूसरा नंबर सवाल, सॉरी हम यहाँ से आधा क्वेश्चन इसका पढ़े आधा इसका पढ़ दिए थे। देखिए दो नंबर सवाल में है किसी वृत्त के की स्पर्श रेखा उसे डैश बिंदुओं पर प्रतिच्छेद करती है। तो सिंपल सी बात है, एक बिंदु पर प्रतिच्छेद करेगा। अब यहाँ पे एक वृत्त बना लिए, अब इस पे कितने बिंदु पे छेद करेगा, तो यहाँ पे देखिए इसको इस लाइन से मिला रहे हैं, तो यहाँ पे देखेंगे आप लोग तो आपको दिखाई पड़ेगा एक ही बिंदु पे ये छेद कर रहा है, ठीक है, एक, एक बिंदुओं पर प्रतिच्छेद करती है, ठीक है, ये क्लियर हो गया। दूसरा नंबर कह रहा है बिंदुओं को दो वृत्त को दो बिंदुओं पर प्रतिच्छेद करने वाली रेखा को डैश कहते हैं। तो देखिए फिर से हम यहाँ पे एक पिक्चर ड्रॉ करते हैं और आपको समझा देते हैं, ठीक है। यहाँ पे हम पिक्चर ड्रॉ कर लिए और यहाँ पे है कि वृत्त के दो बिंदुओं पर, वृत्त के दो बिंदु, बिंदु एक इधर हो गया एक इधर हो गया, एक यहाँ बिंदु है एक यहाँ बिंदु है। यदि दो बिंदुओं को प्रतिच्छेद करती है उसको क्या कहते हैं हम लोग, छेदक रेखा। अभी जस्ट हम आपको बताए थे छेदक रेखा, ठीक है। एक वृत्त की डैश समांतर रेखा हो सकती है, तो दो हो सकती है, लेकिन कैसे, तो देख लीजिए एक वृत्त की कितनी समांतर रेखा हो सकती है, समांतर रेखा खींच सकते हैं। चलिए देखिए, ओ सो, हाँ यहाँ से चलिए एक एक समांतर रेखा ये हो गया, दूसरा समांतर रेखा हम इधर से खींच देते हैं, और कहेंगे सर इधरों से खींच दिए तब, इधर से खींचेंगे तो ये कट जाएगा, ये समांतर रेखा नहीं होगा, ये कट जाएगा, इसलिए कटना नहीं है। तो एक वृत्त पर दो समांतर स्पर्श रेखा खींची जा सकती है, दो, ठीक है। लेकिन एक वृत्त की कितनी स्पर्श रेखाएं हो सकती है, तो अनगिनत। कितना स्पर्श रेखा खींचा जा सकता है, तो अनगिनत। लेकिन यहाँ पे कह रहा है समांतर बराबर रेखा कितना हो खींच सकते हैं, तो दो ही खींच सकते हैं, ठीक है। चौथा नंबर प्रश्न है कि वृत्त तथा उसके स्पर्श रेखा के उभयनिष्ठ बिंदु को डैश कहते हैं। तो देखिए एक वृत्त है, एक वृत्त है और उसके उभयनिष्ठ बिंदु को क्या कहते हैं, हम लोग स्पर्श बिंदु बोलते हैं। क्या बोलते हैं, स्पर्श बिंदु। आपको हम पहले बता चुके हैं, ठीक है, स्पर्श बिंदु हो गया, तो ये खत्म हो गया। और आइए हम आपको तीसरे नंबर सवाल की ओर लेके चलते हैं, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट दे रखा है। यहाँ पे कह रहा पाँच सेंटीमीटर त्रिज्या वाला, पाँच सेंटीमीटर त्रिज्या वाला एक वृत्त लीजिए। सबसे पहले तो यहाँ पे हम एक वृत्त बना लेते हैं जिसकी त्रिज्या जो है पाँच सेंटीमीटर का है, तो मज़ा आएगा। यहाँ पे देखिए, यहाँ से यहाँ हम ले लेते हैं, यहाँ पे एक वृत्त का केंद्र है और इसकी जो दे रखा है ये पाँच सेंटीमीटर, ठीक है। पाँच सेंटीमीटर त्रिज्या वाला एक वृत्त के बिंदु P पर स्पर्श करता है, बिंदु P पर स्पर्श करता है। यहाँ पे बिंदु P है, P पर स्पर्श रेखा, P पर स्पर्श रेखा PQ, P पर स्पर्श रेखा PQ है, यहाँ बिंदु P है और इस पर स्पर्श रेखा है। तो एक स्पर्श रेखा हम खींच देंगे यहाँ से यहाँ, तो चलिए एक यहाँ पे स्पर्श रेखा, और स्पर्श रेखा हम आपको बता चुके हैं कितना डिग्री का होता है, नब्बे डिग्री का, ठीक है। तो ये स्पर्श रेखा हमने यहाँ पे खींच दिया और यहाँ इसका नाम क्या बोल रहा है, Q बोल रहा है। PQ केंद्र O से जाने वाली रेखा है, तो PQ जो है केंद्र O से जाने वाली रेखा है, एक रेखा से Q पर मिलती है। तो यहाँ पे केंद्र जो है Q है और इस रेखा को कह रहा मिलती है, ठीक है। सवाल को समझते चलेंगे तो बेटर होगा। चलिए क्लियर हुआ। अब देखिए, अब एक बार और सवाल को हम पढ़ लेते हैं। कह रहा पाँच सेंटीमीटर त्रिज्या वाला एक वृत्त लीजिए, वृत्त ले लिए, बिंदु P पर, बिंदु P पर जो है पाँच सेंटीमीटर त्रिज्या वाला P, ये P हो गया। बिंदु P पे एक स्पर्श रेखा है जिसको PQ नाम दे रखा है, PQ, और केंद्र O से, केंद्र O, यहाँ पे सॉरी यहाँ पे हमने Q लिख दिया, गलत है, यहाँ पे हमको लिखना है O, लिखना है O, ठीक है, ये O, ओ से जाने वाली एक रेखा क्यू पर इस प्रकार मिलती है कि वह बारह पी ओ क्यू जो है बारह सेंटीमीटर हो जाता है, बारह सेंटीमीटर का है ये, ठीक है, बारह सेंटीमीटर हो जाता है। तो कह रहा पी क्यू निकालें, तो देखिए भैया यहाँ पे ई वाला को हम लोग सीधा त्रिभुज में देखेंगे तो इसको कहते हैं लंब, और नीचे वाले को क्या कहते हैं, आधार कहते हैं। इसको क्या कहते हैं, आधार, आधार। और इसको क्या कहते हैं, तो कहेंगे सर कर्ण कहते हैं। तो कर्ण कहते हैं ना, तो कोई दिक्कत, तो पाइथागोरस प्रमेय धकेल दीजिए यहाँ पे, आराम से लिखेंगे यहाँ पे पाइथागोरस गोरस प्रमेय से, पाइथागोरस प्रमेय से, तो पाइथागोरस प्रमेय से क्या होता है, कर्ण स्क्वायर बराबर आधार का स्क्वायर प्लस लंब का स्क्वायर, ठीक है। तो कर्ण कितना है यहाँ पे बारह सेंटीमीटर, तो बारह का स्क्वायर बराबर आधार कितना है तो पाँच सेंटीमीटर, पाँच का स्क्वायर प्लस लंब कितना है, लंब कुछ नहीं दे रखा है तो लंब का स्क्वायर ही निकालना है, ठीक है। तो बरबरे चौवाल से एक सौ चौवालीस और पच्चीस पच्चीस प्लस लंब का स्क्वायर और एक सौ चौवालीस इधर है तो ये पच्चीस इधर आ जाएगा तो क्या हो जाएगा माइनस पच्चीस, प्लस में था पच्चीस तो क्या हो गया माइनस, बराबर की साइड में क्या बच गया लंब का स्क्वायर, ठीक है, ये चीज़ समझ में आ रहा है। और एक सौ चौवालीस में यदि हम लोग पच्चीस माइनस करेंगे तो एक सौ उन्नीस हो जाता है, बराबर इधर है लंब का स्क्वायर, और स्क्वायर हम लोग को हटाना है क्योंकि हम लोग को लंब जानना है, ठीक है, पी क्यू पी क्यू जानना है। तो यहाँ पे लिखेंगे लंब बरा, लंब बराबर क्या हो जाएगा, यदि स्क्वायर को इस साइड भेजते हैं तो इधर आके क्या हो जाता है रूट हो जाता है, एक सौ उन्नीस हो गया, ठीक है। यदि हम लोग लंब क्या था पी क्यू, पी क्यू बराबर क्या निकल के आ गया रूट अंडर वन हंड्रेड नाइनटीन, ये ही हो गया आंसर। देखिए वन हंड्रेड नाइनटी है आपके ऑप्शन में, तो यहाँ पर देखेंगे डी नंबर में इसका राइट आंसर मिल जा रहा है, ठीक। कहीं कोई दिक्कत समस्या नहीं ना। चलो भाई अगला सवाल देख लो, इसका एक ही सवाल दे रखा, बहुत आसान है ये भी। और यहाँ पे कह रहा है एक वृत्त खींचिए, एक वृत्त पहले खींच लीजिए, जैसे बोल रहा है मतलब कि धमकी दे रहा लग रहा है, ठीक है। वृत्त खींचिए और एक दी गई रेखा के समांतर दो समांतर रेखा खींचिए, एक दी गई रेखा के सामने दो समांतर रेखा खींचिए, उनमें से एक स्पर्श रेखा हो दूसरा छेदक रेखा हो। पहला रेखा कह रहा है कि स्पर्श रेखा हो तो स्पर्श रेखा ये हो गया, इसी के समांतर खींचना हम लोग को एक छेदक रेखा, जिसको दूसरी छेदक रेखा हो, कह रहा है दूसरी जो है छेदक हो लेकिन समांतर हो दोनों। तो देखिए समांतर हो गया, तो ये हो गया स्पर्श रेखा, ये हो गया स्पर्श रेखा, स्पर्श रेखा, और ये हो गया आपका छेदक रेखा, छेदक रेखा, ठीक है, ये क्लियर हो गया। तो भाई साहब चार सवाल ही दे रखा था और आपका दस दशमलव एक के जितने भी सवाल थे सभी सवाल हल हो गया बिल्कुल। और हाँ, आप इसी तरह के वीडियो पाना चाहते थे अभी ही इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, notification bell press, notification bell को प्रेस करके ऑल कर लेना, मतलब दबा के ऑल कर लेना, ठीक है। और तब तक मिलते हैं एक नए वीडियो को लेके, तब तक के लिए बाय, जय हिंद, जय भारत, टेक केयर, आपका दिन शुभ हो।